hello doston, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Technical Jishan में। दोस्तों आज की इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने किसी भी पुराने से पुराने Android स्मार्टफोन को iphone kaise bana सकते हैं या iphone की तरह लुक कैसे दे सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एक तरफ iphone है और एक तरफ Android स्मार्टफोन है और दोनों में आप यहाँ पर फ़र्क पता नहीं कर पाएंगे कि कौन सा iphone है और कौन सा Android स्मार्टफोन है। यहाँ पर दोनों सेम तरीके से चल रहे हैं। तो इसी तरह से दोस्तों आप भी अपने Android स्मार्टफोन को iphone की तरह चला सकते हैं, iphone की तरह लुक दे सकते हैं। तो ये कैसे करना है सब कुछ मैं इस video में बताऊंगा, तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अपने Android मोबाइल को iphone बनाने के लिए सबसे पहले आपने अपने मोबाइल पर जो भी पासवर्ड लगाया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर मैंने पैटर्न लगाया हुआ है, तो इसको आपको बंद करना होगा। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है, लॉक स्क्रीन पर जाना है, यहाँ पर लॉक टाइप एंड यहाँ पर से अपना पैटर्न डाल लेना है और यहाँ पर जो पैटर्न आपने सिलेक्ट किया हुआ है यहाँ पर से आपको इसे नन सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर से जैसे आप नन सिलेक्ट करेंगे तो आपके मोबाइल की स्क्रीन पर जो भी लॉक आपने लगाया हुआ होगा वो हट जाएगा। यहाँ पर से आप देख सकते हैं ये जो लॉक है वो यहाँ से हट चुका है। अब आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है V double E S T R I T, V street, ये आपको सर्च कर लेना है। जिसे आप सर्च करेंगे पहली website मिलेगी आपको वी स्ट्रीट डॉट कॉम। इस पर क्लिक करके आपको पहली website को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर से दोस्तों आपको सर्च बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है I P H O N E iPhone, ये आपको सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर से दोस्तों आपको ये वाली एक पोस्ट मिलेगी, Android ko iphone kaise banaye। इस पर क्लिक करके आपको इस website को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर से आपको इसमें थोड़ा सा नीचे जाना है, ज़्यादा नीचे नहीं जाना है, यहाँ पर आपको आ जाना है। यहाँ पर आपको दो जगह पर डाउनलोड और वॉलपेपर लिखा हुआ मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने iphone के काफ़ी सारे यहाँ पर वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर जो भी iphone का वॉलपेपर आप अपने मोबाइल पर लगाना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर से डाउनलोड कर लेना है। जैसे कि इस वाले को अगर आप लगाना चाहते हैं इस पर क्लिक करके रखना है और यहाँ पर डाउनलोड इमेज पर क्लिक कर देना है, तो ये वॉलपेपर आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ से अपनी मनपसंद का कोई भी iphone का वॉलपेपर आप एक डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपने मोबाइल में एक ये वाली ऐप डाउनलोड करनी होगी। इस ऐप को भी डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आपको ये जो डाउनलोड बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और अपने मोबाइल में इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की गैलरी को ओपन करना है। तो यहाँ पर से आप अपने मोबाइल की गैलरी ओपन कर लीजिए और जो भी आपने अपनी मनपसंद का iphone का वॉलपेपर डाउनलोड किया है उसको आप ओपन कर लीजिए। तो ये मैंने डाउनलोड किया है iphone का वॉलपेपर, इसको ओपन कर लिया है। उसके बाद में आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है, सेट एज वॉलपेपर पर क्लिक करना है। उसके बाद में होम एंड लॉक स्क्रीन दोनों पर आपको इसको सेट कर देना है।
यहाँ पर से set on home and lock screen, इस पर आप क्लिक करिए और इसे सेट कर दीजिए। तो ये जो वॉलपेपर है वो आपके मोबाइल पर सेट हो जाएगा। अब आपको अपने मोबाइल में जो ऐप डाउनलोड किया है आपने, उसको ऐप को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर से इस टिक पर आपको इस टिक को हटा देना है एंड उसके बाद में यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। यहाँ पर अलाउ पर क्लिक करना है, अलाउ पर क्लिक करना है और यहाँ पर ओके इनेबल नाउ पर क्लिक करना है। इस परमिशन को अलाउ कर देना है। फिर से आपको यहाँ पर ओके इनेबल नाउ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये फ़ोन लॉन्चर, इस पर आपको यहाँ से इस पर क्लिक करके इसे अलाउ कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर से आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल में थोड़ी सी प्रोसेसिंग होगी तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सेट एज डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर से फ़ोन लॉन्चर को सिलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर से आपको दो तीन बार इस तरह से स्क्रीन पर टैप कर देना है। अब देखिए दोस्तों आपका जो मोबाइल है वो कुछ इस तरह से यहाँ पर iphone की तरह लगने लगेगा, लेकिन अभी यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स ऑन कर और करनी है। यहाँ पर ये जो बिंदिया रही है इसको आपको हटाना है। तो यहाँ पर आपको जो ऐप हमने डाउनलोड किया है उस ऐप को यहाँ पर ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जाना है असिस्टिव टच, ये वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और इसको यहाँ से बंद कर देना है। तो ये जो बिंदी है यहाँ से चली जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर से दोस्तों आपको लॉक स्क्रीन इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप अपने मोबाइल पर कौन सा लॉक लगाना चाहते हैं, ये पासवर्ड या फिर पैटर्न, वो सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर मैं पैटर्न सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसको ड्रॉ कर लेना है आपको, जो भी पैटर्न लगाना चाहते हैं दो बार ड्रॉ कर लेना है और डन पर क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल पर लॉक भी लग जाएगा। जो हमने लॉक लगाया था वो लॉक भी यहाँ पर लग चुका है। अब आपको बैक चले जाना है, बैक चले जाना है। अब यहाँ पर से आपको इस तरह क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो कंट्रोल पैनल है वो इस तरह से निकल कर आएगा। तो यहाँ पर आपको इस पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से परमिशन मांगेगा, यस पर क्लिक कर देना है, इसको अलाउ कर देना है। अब यहाँ पर से आप अपनी ब्राइटनेस को कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। इस कोने से आप इस तरह से करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल में जो भी नेट नोटिफिकेशन आएंगी वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। और अगर आप यहाँ से इस कोने से आप इस तरह से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आप ब्राइटनेस को बढ़ा सकते हैं, यहाँ पर टॉर्च जला सकते हैं, यहाँ पर और भी चीज़ें यहाँ पर से आप कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको मैं अपने मोबाइल पर लॉक लगा कर दिखा देता हूँ। यहाँ पर लॉक लगाकर जब आप ओपन करेंगे तो इस तरह से iphone का लुक आएगा पूरा। जब iphone को लॉक खोलेंगे इस तरह से तो ये पूरी तरह से आपको इस तरह से दिखाई देगा। तो पूरी तरह आपका मोबाइल जो है वो iphone की तरह यहाँ पर से एंड्रॉयड मोबाइल आपका लगने लगेगा। यहाँ पर से आप देख सकते हैं यह है मेरे पास iphone और iphone भी और ये एंड्रॉयड मोबाइल भी आपको दोनों सेम तरीके से यहाँ पर दिखाई देंगे। तो इस तरह से आप अपने किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल को जो है वो iphone की तरह बना सकते हैं या iphone की तरह लुक दे सकते हैं। आशा करता हूँ आपको video पसंद आई होगी, तो video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।